Hello friends, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे पीओपी के बारे में। अगर आप अपने घर में पीओपी कराने की सोच रहे हैं, चाहे आपका कोई कमरा है या फिर कोई हॉल है या कोई अन्य एरिया है, तो हमें ऐसी कौन सी ज़रूरी बातें हैं जो ध्यान में रखनी चाहिए साइट पे पीओपी का काम कराते समय। मैं इस वीडियो में आपसे एक से लेके सात आठ स्टेप ऐसे लिखे हैं मैंने, और वो आपको एक एक करके बताने वाला हूँ जो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। और अगर ये सारी बातें आप अपने दिमाग में रखते हैं पीओपी कराते समय और ध्यान से सुनते हैं इन सब इसी वीडियो में सारी बातों को, तो आपको कोई अन्य जानकारी लेने की ज़रूरत कहीं से नहीं पड़ेगी। सो प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमने इसी चैनल पे एक House construction series स्टार्ट कर रखी है, जिसमें हम काफ़ी सारी वीडियो डाल चुके हैं, अराउंड 35 प्लस हम वीडियो डाल चुके हैं। और ये जो सीरीज चलने वाली है ये फाउंडेशन से लेके फिनिशिंग तक चलेगी, एक घर को पूरा कंप्लीट कैसे करते हैं। अभी जैसे हम बात करें तो हमने छत तक पूरी वीडियो डाल रखी है, उसके बाद हमारा कोई electrical work, plumbing work, paint work, plaster work, ये सब लेके चलने वाले हैं। और मैं आपको बता दूं, जैसे ही हम अपना नॉर्मली जो सीरीज की जो वीडियो वो कवर करेंगे तो हम इसी सीरीज में ऐड करेंगे कुछ इंटीरियर वर्क से रिलेटेड कि हमें अपने घर में और कैसे इंटीरियर लुक दे सकते हैं। तो इसी तरह की जो इंटरेस्टेड वीडियो आने वाली है इस चैनल पर, तो उसके लिए अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है और तो कर लीजिए, और साथ ही Bell icon को ऑन जरूर कर लेना ताकि हमारी जो भी नई वीडियो होंगी वो आप तक पहुँच सकें। अब हम सबसे पहले बात करेंगे कि देखिए जो भी हमारी कोई छत होती है, जैसे आप वीडियो में देख पा रहे हैं ये छत जो है शटरिंग खुलने के बाद की हमारी ये प्लेन आपको दिख पा रहा है। तो जैसे आप ये छत देख पा रहे हैं तो इसी तरह की हर किसी की छत होती है पहले करने पीओपी का काम स्टार्ट करने से पहले। तो हमें पहला स्टेप क्या करना होता है, देखिए ज़रूरी नहीं है कि आपकी जो छत है वो एकदम प्रॉपर लेवल में हो, कहीं ना कहीं अंडुलेशन भी होता है। तो सबसे पहले हमारा जो स्टेप रहता है वो रहता है हैकिंग करने का। अब ये हैकिंग क्या होती है, जैसे आप वीडियो में देख पा रहे हैं, यहाँ पे आप देखेंगे कि पूरी छत में कहीं ना कहीं आपको हल्का सा एक पंचिंग हो रखी है, हैकिंग हो रखी है, हल्का सा आपको रफ सरफेस दिखाई दे रहा है जो कि कहीं ना कहीं एक स्पोर्ट से दिख रहे हैं। यही दोस्तों होती है हैकिंग। अब हैकिंग करने का हमें फ़ायदा ये होता है कि जब आप इस पर पीओपी का काम करते हैं तो जो हमारी पीओपी होती है, जो प्लास्टर ऑफ पेरिस होती है, उसको पता है क्या होता है कि एडेसिवनेस आ जाती है, उसमें पकड़ जो होती है वो काफ़ी अच्छी हो जाती है। क्योंकि हमारी जो छत है वो तो प्लेन है, अब उसमें कहीं ना कहीं हमें रफ सरफेस तो करना पड़ेगा ताकि उसमें आ, हमारी एंकरिंग हो सके, गिप्स जो कहते हैं कि रिप्स बन सकें और पकड़ बन सके। इसलिए हमें हैकिंग करनी होती है और इसका बहुत बड़ा रोल है। अगर आप अपनी छत में हैकिंग सही से नहीं करते हैं तो हो सकता है कि आगे चल के आपकी पीओपी धीरे धीरे वो कहीं कहीं से छूटने लगे। तो इसलिए यहाँ पे प्रॉपर ध्यान रखें पूरी छत पे, और ज़्यादा आपको अपना कोई गैप नहीं देना है, बहुत ही ज़्यादा जगह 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 कर देना है, जैसे आप देख पा रहे हैं। अभी हम बात करेंगे कि हमें फिर दूसरा पॉइंट क्या ध्यान रखना होता है। देखिए इसके बाद हमारी जो भी हैकिंग करने के बाद आपको अपनी छत साफ़ कर लेनी है पानी से, पानी की मदद से किसी भी तरह की कोई डस्ट वगैरह ना रहे। फिर हमें जो हमारी पीओपी होती है उसका फिर एक मिक्स करना होता है, उसका एक क्या रेशो होना चाहिए मिक्स करने का।
तो यहाँ बहुत से लोगों को नहीं पता होता कि भी हमें एक किलो अगर हम कोई पीओपी की तैयार कर रहे हैं तो उसमें कितना पानी मिलाएं और उसमें कितना पीओपी की मात्रा होनी चाहिए। तो देखिए, अगर मैं बात करूं तो जो हमारी एक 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 के जी हमारी पीओपी है तो उसका साठ परसेंट हमें क्या करना होता है, पानी डालना होता है। अब यहाँ पे बहुत से लोग क्या करते हैं, फिफ्टी परसेंट डालते हैं या कम डालते हैं। तो क्यों देखिए मैं साठ बोल रहा हूँ, क्योंकि साठ इसलिए ये मैंने प्रैक्टिकली करा है, क्योंकि जो पीओपी होती है उसको मिक्स आप करते हैं तो वो एकदम सूखने लगती है। आपका जो आ, मिस्त्री है या कारीगर है वो इतनी जल्दी लगा भी नहीं पाता और वो सूख जाती है। तो यहाँ पे आपको मिक्स में ध्यान रखना कि पानी हमारा साठ परसेंट मिक्स करें आप, कितने भी केजी आप अपनी पुट्टी या सॉरी पीओपी का मिश्रण बना रहे हैं। आपको ध्यान ये रखना है कि देखिए इसकी वेस्टेज तो काफ़ी ज़्यादा होती है, काफ़ी ज़्यादा वेस्टेज होती है, एकदम गिर जाती है तो उठा के वो लगाने लायक नहीं होती है। और साथ ही आपको ध्यान ये रखना है कि जो भी आपने आपने एक माइंड में सेट किया कि भाई मुझे इतने एरिया की POP putty sorry POP करनी है, तो वहाँ पे आपको उतना ही एरिया का पहले बना लेना है, वरना वो सूख जाएगा, फिर आप उसमें पानी डाल के उसको फिर से रीमिक्स करेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं आने वाला है। तो ये हो गया हमारा रेशियो जो मिक्सर मिक्सिंग का होता है। अब हम बात करेंगे जैसे कि हमारी जो, जैसे मैंने बोला कि आपकी छत ज़रूरी नहीं है कि वो पूरी प्लेन हो, कहीं ना कहीं कुछ अंडुलेशन हो सकता है, कहीं सेटरिंग बैठ जाना या सही से कास्ट लेवल ना होना। तो फिर हमें क्या करना होता है, वहाँ पे हमें एक Plaster की लेयर करनी होती है। पूरी छत पे हमें Plaster करना होता है और वो हमें दो लेयर में करना होता है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो कितनी मोटाई उसकी होनी चाहिए, वो हमारी 10 से 12 एम एम की हमें रखनी होती है। हमें पूरी सीलिंग पे हमें एक पीओपी से Plaster करना होता है ताकि जो भी स्मूथ सरफेस है वो हमें मिल सके, शाइनिंग अच्छी आ सके और साथ ही जो भी अंडुलेशन है उसको हम निकाल सकें और एक सरफेस जो होगा हमारा वो लेवल में कर सकें। इसलिए हमें जो थिकनेस रखनी होती है उसकी वो 10 से 12 एम एम आप रख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी डिपेंड करेगा कि भाई आपकी कितनी छत में ज़्यादा अंडुलेशन है तो कहीं कहीं थोड़ी ज़्यादा भी हो जाती है। अब हम बात करेंगे यहाँ पे कि कवरिंग कितनी हो जाती है। देखिए कवरिंग का अगर मैं बात करूँ, जैसे मैंने बोला कि कुछ एकदम फिक्स नहीं है एक, लेकिन मैं फिर भी एक लमसम आपको बताऊंगा, क्योंकि हो सकता है आपकी छत एकदम प्लेन हो तो वहाँ पे ज़्यादा लग जाए आपकी, वो सॉरी ज़्यादा ना लगे, और हो सकता है कि आपकी छत में काफ़ी अंडुलेशन है तो वहाँ पे थोड़ी ज़्यादा लग जाए। तो जैसे मैं बात करूँ एक किलो आप अगर पीओपी लेते हैं तो दो, दो स्क्वायर फीट के आसपास या उससे थोड़ा कम ज़्यादा हो सकता है, ठीक है। यहाँ आप अगर, आपको अगर एग्जैक्टली आप जो भी आपके, आपके माइंड में लगता है कि इतना कवर करते हैं तो आप कमेंट में टाइप कर सकते हैं उसको। अगर मैं यहाँ बात करूँ कि भाई जो पीओपी की कॉस्ट क्या आती है, पीओपी का काम हम अपने घर में कराते हैं तो कितना कॉस्ट जो है मार्केट में ठेकेदार या लेबर लेती है। लेकिन मैं उससे पहले बताना चाहूँगा कि जो पीओपी के काम होते हैं वो हमारे किस तरह के होते हैं। देखिए एक तो होती है प्लस माइनस पीओपी, ठीक है, और एक होती है हमारे प्लेन पीओपी। मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि प्लस माइनस किस तरह की होती है। तो जो आप देख रहे हैं ये है प्लस माइनस। आप साइड से देखेंगे कि जो भी ये डिज़ाइन बनाए गए हैं, आप सही से देखिए, ये हमारी होती है, ये होती है प्लस सॉरी माइनस प्लस।
ये ज़्यादातर जो होती है अब यही इस्तेमाल होती है, आप कहीं भी देखना, और ये थोड़ा अच्छा लुक भी लगता है, थोड़ा एडवांस आ जाता है as a normal PO plain POP से। अभी मैं आपको प्लेन पीओपी भी दिखाऊंगा कि वो किस तरह की होती है। तो जैसे कि अब यहाँ पे आप देखेंगे ये है प्लेन पीओपी। आप देखेंगे साइड में जो भी वॉल है उस वॉल पे एक हल्की सी मोल्डिंग का डिज़ाइन किया गया हुआ है, जो कि पीओपी की मदद से किया, और बीच में एक डिज़ाइन बना दिया है, ठीक है। तो जो बॉर्डर फॉर्म में लगाई गई है वो उस पर चारों तरफ दीवार पे और बीच में एक डिज़ाइन दे दिया, तो ये हो गई है हमारी प्लेन पीओपी। तो दोनों की जो कॉस्ट होती है वो थोड़ा वेरिएशन आ जाता है। अगर मैं प्लेन पीओपी की बात करूं तो ये आपको लमसम 20 से 25 स्क्वायर फीट के हिसाब से आपका जो ठेकेदार है वो कर देगा, विद मटेरियल करेगा। क्योंकि इसमें क्या होता है ना, आपको विद मटेरियल काम देने में ही फ़ायदा रहता है, क्योंकि आप पाड़ बल्ली कहाँ से लेकर आओगे, आपका जो ठेकेदार है वो खुद अरेंज करेगा, चाहे वो कैसे भी करे। तो बस आपको ध्यान रखना है कि आप, आपको अच्छी क्वालिटी की पुट्टी का इस्तेमाल करना है। मैं यहाँ पर आपको एडवाइस भी करूँगा कि आप किस कंपनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जो हमारी है वो 20 से 25 रुपये के आसपास जो है वो प्लेन पीओपी का एक अराउंड कॉस्ट आ जाती है। और जो हमारी दूसरी होती है, जैसे मैंने बोला माइनस प्लस, तो ये होती है लगभग 25 से 30 रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से। जो रेट मैंने बोले वो हो सकता है कि आपके एरिया में थोड़ा बहुत वेरिएशन कर जाए, पर एक अराउंड इतना हो जाता है। अब अगर मैं बात करूं कि आपको किस कंपनी की जो पीओपी होती है वो इस्तेमाल करनी चाहिए। देखिए मार्केट में आपको Birla putty मिल जाएगी, जेके वॉल पुट्टी मिल सॉरी पीओपी मिल जाएगी, पुट्टी नहीं पुट्टी निकल रहा है मेरे मुंह से, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। तो आपको आप सकरैनी की ले सकते हैं, क्योंकि जो कि मैंने देखा है तो काफ़ी उसका एक सही फीडबैक लिया है और काफ़ी लोगों से भी मैंने देखा है, तो सकरैनी की काफ़ी अच्छी है, तो उसकी भी आप अपनी पीओपी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ बात करूँ, आपने अपने छत में जो है डिज़ाइन बना दिए, अब आपको Paint कितने दिन बाद करना है, तो देखिए अगर मैं Paint की बात करूँ तो जितनी जल्दी आपकी जो पीओपी की डिज़ाइन बनाई या पीओपी सूख जाती है, आपको दिखने में लगता है, तभी आप Paint कर सकते हैं। अराउंड दस दिनों के दस दिनों के बाद का गैप आप कम से कम दस दिन रखिए, उसके बाद ही आपको अपना कोई अदर काम कराना है जैसे Paint वगैरह का। तो ये दोस्तों जो ज़रूरी बातें थी एक एज आ पीओपी कवर कराने से पहले, I hope मैंने आपको सारी बातें बता दी हैं। उम्मीद करूंगा आपको सारी बातें अच्छी लगी हैं, और इनकेस अगर इन सभी बातों में कोई भी डाउट रह गया तो Comment में टाइप कर देना, या फिर आप हमारे इंस्टाग्राम पे भी हमें मैसेज कर सकते हैं। आपका साइट पे जो भी काम हो रहा है उसके रिगार्डिंग आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो अपनी प्रॉब्लम हमें इंस्टाग्राम पे जरूर भेजें, हम वहाँ पे आपको रिप्लाई दे देते हैं। तो वीडियो अच्छी वीडियो को like जरूर करना, चैनल subscribe नहीं किया तो subscribe करना। आगे भी हम बहुत अच्छी अच्छी वीडियो डालने वाले हैं इसी सीरीज़ में, तो Bell icon को ऑन जरूर कर लेना ताकि वो वीडियो भी आपके तक पहुँच सकें। Thank you for watching video, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो पर।